अगर आप भारती क्रिकेट टीम के फैन हैं और चाहते हैं कि भारती टेम एशिया कप और वर्ल्ड कप गीते तो आज मैं आपको तीन ऐसे वीडियो दिखाऊंगा जिसको देखकर आपका दिल खुछ हो जाएगा ये तीन उन क्रिकेटरों के वीडियो हैं जो भारती टीम से लंबे समय से बाहर हैं और अब भारती टीम में अपनी वापसी को लेकर कड़ी मेहनत कर रहे हैं इस लिस्ट में सबसे पहला नाम जस्तित बुम्रा का आता है जस्तित बुम्रा ने खुद अपने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो पोस्ट किया है इसमें उन्होंने अपने वापसी के संकेत दे दिये हैं बुम्रा इस वाक बैंगलॉर में हैं NCA में लगातार कड़ी ट्रेनिंग कर रहे हैं उनके लगातार कड़ी ट्रेनिंग के बीच एक खबरे आ रही है भारत को अगस्त में जो ाइरलینड दोरा होना है इसमें बुम्रा को मौका दिया जा सकता है आपको बता दे कि भारत को आइरलینड में 3 टी 20 मैच खेले हैं और बुम्रा की वहां से वापस क्रकेट में वापसी हो सकती है पिछली साल सेतंबर से बुम्रा लगातार ट्रिकेट से दूर है बहुत सारे मीम बहुत सारे ट्रोल जो है वो लगातार उन्हें ट्रोल करते रहते हैं कि बुम्रा कब खेलेंगे देखो अब तो ये भी खेलने लगा इसकी भी वापसी हो गई बुम्रा कब आएंगे तो यह बुम्रा ने फाइनली संकेट दे दियाएगी भी या बुम्रा अब आएंगे देख वीजी आप तैयारी जोरो जोरो से चल रही है यह जो वीडियो है इसको आप देख रहे हैं साब इसमें पता चल रहा है कि इस तरीके से भुम्रा पूरी कड़ी मेनद कर रहे हैं लगातार उनकी जो स्पेस है उससे गिंद बाजी भी कर रहे हैं यानि भारती टीम के लिए अच्छा संकेट है दूसरा वीडियो जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ये वीडियो श्रेय साइयर का है श्रेय साइयर इस साल मार्श में जो बॉर्डर कवस का ट्रॉफी हो रही थी उसके बाद टीम इंडिया से बाहर हो गए थे उन्हें इंजरी हो गई थी पूरा IPL नहीं केल पाए गेकर के कैप्टन थे लेकिन उसके बाजू उट टीम से बाहर हो गए अब उन्हें ने भी प्रैक्टिस करनी शुरू करती है यानि श्रेय साइयर जो भारती टीम के मिडिल ओर यानि मद दक्रम को मजबूती देते हैं वो टीम में एक बार वापस आ जाएंगे तो टीम इंडिया के जो नंबर चार और पांच की प्रॉब्लम है उसको सॉल्ट करने के लिए श्रेय साइयर अविलिबल होंगे और जो तीसरा वीडियो है बहुत स्पेशल है वहीं ये वीडियो है केल लाहूल का केल लाहूल ने भी अपनी प्रैक्टिस शुरू करती है आपको याद हो इस बार IPL में उनों ने शब शुरूआत की थी अपनी टीम लखनों की कफ्तानी की च्पीच में ही IPL में इंजर्ड हो गए थे उसके बाद से बाहर हो गए WTC फाइनल नहीं केल पाए और West Indies दोरे प पर आ चुके हैं तो अभी बैंगलोर में एंसिया में लगातार प्रिपेर कर रहे हैं और जल्द ही टीम इंडिया में नजर आ सकते हैं